दोस्तों, स्वागत है आपका Medstudclass में। आज इस वीडियो में मैं आपको एक डेमो दूंगा, दिखाऊंगा कि कैसे बच्चों में आई ड्रॉप्स डालते हैं, बच्चों में हो या बड़ों में आई ड्रॉप्स कैसा डाला जाता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे पहले प्लीज़ आप क्या कीजिए, यहाँ पर मैंने लिया हुआ है महाफ्लॉक्स डी आई ड्रॉप्स। कभी भी याद रखिए, कोई भी दवा हो डॉक्टर की सलाह या पर्ची के बगैर ना डालें, एक। और सेकेंड इंपॉर्टेंट आपको याद रखना है कि कभी भी जब दवाई डालते हो तो चेक कीजिए कि आई ड्रॉप्स है, ईयर ड्रॉप्स है, या दोनों है, या माउथ में लगाने वाली है, या स्किन पर लगाने वाली, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो यहाँ पर देख सकते हो क्लियरली लिखा हुआ है कि ये आई ड्रॉप्स हैं, यानी आंखों में डाला जाता है। तो ये कंफर्मेशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ पर मैंने एक मैनिक्विन लिया है, बच्चों पे नहीं करता हूँ तो मैनिक्विन पे यहाँ पे एक डॉल पे मैं डालूंगा। कभी भी डालने के लिए याद रखिए कि आप मेक श्योर दी कि बच्चा कंफर्टेबल पोजीशन में हो, ओके। और सेकंड इंपॉर्टेंट थिंग कि बच्चे को आ, क्यों डाल रहे हो दवाई, ये बहुत इंपॉर्टेंट रहना चाहिए, ओके। यानी डॉक्टर की सलाह की पर्ची के बगैर मत डालिए, ओके। और दवा की एक्सपायरी वो सब चेक करके ही डालना है आपको। तो मैं यहाँ पर लूँगा, अब इसको ओपन करूँगा, राइट। आपको क्या करना होता है कि आप जब दवाई डालते हो तो यूजुअली बच्चा रोता है, ज़्यादा जिद करता है, ओके। अभी जो दवाई डालते हो याद रखिए कि वो डायरेक्ट यहाँ पर नहीं डालनी होती है, यही बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ओके। तो डायरेक्ट आंखों पे जो पर यहाँ पर दिख रहा है ना आपको, प्यूपिल कहा जाता है, जो ब्लैक यहाँ पर दिखता है ना, तो ये दिख रहा है ना, यहाँ पर नहीं डालना चाहिए, ओके। तो इसे प्यूपिल कहा जाता है क्योंकि एकदम ब्लिंक करेगा बच्चा और रोएगा ज़्यादा। तो आपको करना क्या होता है, जब भी अब बच्चा अगर आंख बंद करता है, बंद ही करता है, है ना, कोई भी हो या हम भी हो, तो जब भी कोई फॉरेन बॉडी आंखों में आती है तो बंद करते हैं, तो ये भी बच्चा बंद करता है, ओके। तो आपको करना क्या होता है कि ये जब डालते हो दवा तो आपको हैंड से एक दो ड्रॉप्स पहले बाहर फेंकनी चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। बाहर आपको डिस्पेंस करना, क्योंकि एक बार क्या होता है इसके अंदर आ, जो जमा हुआ रहता है वो आ, जो बैक्टीरिया लगे रहते हैं वो चले जाते हैं, और अच्छे से शेक करके आपको डालना होता है, राइट। जैसे मैंने यहाँ पर शेक कर रहा हूँ, ओके। तो शेक करने के बाद आप क्या करोगे, आहिस्ता करके एक साइड में एक साइड डालो, आप राइट I से शुरू करो और नेक्स्ट लेफ्ट, ओके। तो हम शुरू करते हैं। कभी भी याद रखो, ये नोज जो होती है ना, नोज के बाजू वाली जो ओपनिंग होती है वहां पर डालना होता है, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. तो आपको नोज पे यहाँ पे क्या करना था, ऐसे करके यहाँ पे डाल सकते हो। देखो मैंने डाला, ओके। बच्चा ब्लिंक भी नहीं किया क्योंकि ये ब्लिंक नहीं करते, ये डॉल है, राइट। ये ब्लिंक करेगा, रोएगा, it's okay. और क्या होगा, जब आप दवाई डालोगे ऐसे ही दवाई उतरते जाएगी, मुंह में आ जाएगी, ओके। यहाँ पर भी आप सेम वैसे ही इधर साइड डालोगे, नोज के साइड, ओके, राइट। यहाँ पर डालोगे, आहिस्ता चले जाएगा, ब्लिंक करेगा, ओके। एक एक ड्रॉप डालना है आपको, ज्यादा नहीं डालना है, ओके। अगर ज्यादा बोलते हैं तो तभी डालना है। जब आप डालोगे तो क्या होगा, यहाँ पे एक छोटी सी नली होगी, जो आँख से लेकर नाक से लेकर मुँह तक कनेक्ट करेगी तो इसका टेस्ट भी कभी कभी आता है। तो इसीलिए याद रखिए कि दूध पिलाने के पहले डालिए, बाद में नहीं डालिए तो वरना क्या होगा, उल्टी कर देगा बच्चा तो और डर आएगा आपको। ओके? तो इसीलिए कभी भी उल्टी से सॉरी खाना खाने, दूध पिलाने से पहले डालिए, ओके? डालकर जब छोड़ दोगे, छोड़ देना है, कुछ करना नहीं है, कुछ पोछना नहीं है, कुछ भी करना नहीं है आपको। जैसे जैसे बच्चा ब्लिंक करता जाएगा, वैसे वैसे स्प्रेड होता जाएगा और अच्छा चले जाएगा, ओके? तो ये सिंपल सा मेथड मैंने बताया महाफ्लॉक्स लेके तो आप ये कर सकते हो। और कोई भी पोजीशन चेंज करना नहीं है, कुछ भी करना नहीं है, पाँच मिनट के बाद आप दूध पिला सकते हो या तो इमीडिएटली भी दूध पिला सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ओके? तो ऐसे ही मैं डेमो वीडियोस बनाते रहूँगा, कुछ आपको एक्सपेरिमेंट है तो मुझे बताइए, मैं नेक्स्ट वीडियो में ईयर ड्रॉप्स कैसे डालते हैं वो भी बताऊंगा बच्चों में, okay? Thank you so much. Subscribe कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए इस वीडियो को और।